कानपुर के आरोपी विकास दुबे के महाकाल मंदिर में दर्शन करने के बाद कांग्रेसियों द्वारा गंगा जल से मंदिर को धोने को लेकर मंत्री विश्वास सारंग ने कहा है कि कांग्रेसी मीडिया में सुर्खियों में रहने के लिए इस तरह के बयानबाजी करते रहे और इस तरह के कार्य करते हैं।
कानपुर के आरोपी विकास दुबे के महाकाल मंदिर में दर्शन करने के बाद कांग्रेसियों द्वारा गंगा जल से मंदिर को धोने को लेकर मंत्री विश्वास सारंग का बयान, कांग्रेसी मीडिया में सुर्खियों में रहने के लिए इस तरह के बयानबाजी करते हैं। सरकार अब उनकी नहीं रही तो कैसे वह सुर्खियों में रहे। विश्वास सारंग का बयान, हमारी सरकार ने तो उसे पकड़ा और भागने की कोशिश की तो मार गिराया। कांग्रेसी पहले जवाब तो दे कि एंडरसन को भगाने वाले राजीव गांधी और अर्जुन सिंह के खिलाफ क्यों नहीं बोलते, जिसने हजारों भोपाल के लोगों को मौत के घाट उतारा। विश्वास सारंग ने कहा कि मंदिर तो उस दिन अपवित्र हुआ था जब कमलनाथ उज्जैन गए थे। किसानों का कर्जा माफ नहीं किया, नहीं बेरोजगारों को भत्ता नहीं दिया, सिर्फ झूठ झूठ बोल जमकर भ्रष्टाचार किया। अपवित्र मंदिर तो कमलनाथ के जाने से हुआ। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के ग्वालियर जाने को लेकर कांग्रेसी द्वारा सवाल खड़े किए गए जाने पर बोले विश्वास सारंग, congress की सरकार ने पंद्रह महीने में कुछ नहीं किया। जब कोरोना से निपटने की जरूरत थी तब कमलनाथ आईफा की मीटिंग कर रहे थे, हीरो हीरोइनों से गल भैया कर रहे थे, जाम से जाम टकरा रहे थे। congress ने तो कोरोना को लेकर एक मीटिंग नहीं की, न कोई लैब स्थापित की, सिर्फ आईफा में ही व्यस्त थे कांग्रेसी। हमारी सरकार आते ही सबसे पहले कोरोना पर नियंत्रण किया।
अरे ये सब राजनीतिक स्टंटबाजी है, क्योंकि अब सरकार से हटने के बाद मीडिया का ध्यान आपकी तरफ जा नहीं रहा, तो इस तरह की प्रपंचबाजी कर रहे हैं और congress ही बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। हमारी सरकार ने तो उस अपराधी को पकड़ा और भगने की कोशिश की तो उसको मार गिराया। congress वाले इस बात का तो जवाब दे दें कि हजारों हजारों गैस पीड़ितों को मारने वाले एंडरसन को राजीव गांधी और अर्जुन सिंह ने क्यों भगाया था? असली तो आपने भगाया था स्टेट प्लेन से, सरकारी विमान में बिठाकर एंडरसन को अमेरिका छुड़वाया था राजीव गांधी और अर्जुन सिंह ने। बातें करते हैं कांग्रेसी, हमने ना किसी अपराधी को संरक्षण दिया है ना हम आगे संरक्षण देंगे। भारतीय जनता पार्टी न्याय के हिसाब से और कानून के हिसाब से काम करती है। कोई भी अपराधी इस सरकार में चैन से नहीं रह सकता, उसकी या तो जगह सलाखों के पीछे रहेगी या कानून जो उनको सजा देगा वो सजा मिलेगी।
वो कह रहे अपवित्र हो गया मंदिर।
अपवित्र तो उस दिन हुआ था जिस दिन कमलनाथ जी गए थे। हजारों हजारों किसानों की बद्दुआ लेकर गए थे वो। किसान का कर्जा माफ नहीं किया, बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता नहीं दिया, वादा खिलाफी की, मध्य प्रदेश में भ्रष्टाचार का राज स्थापित किया, तो अपवित्र तो उनके कारण हुआ।
शिवराज जी ग्वालियर गए, जब बीमारी बढ़ गई, जब इस तरह से ध्यान।
देखिए, कांग्रेसी केवल और केवल राजनीति करना जानते हैं। पंद्रह महीने की सरकार में किसी भी विषय पर मध्य प्रदेश में congress की सरकार ने ठीक काम नहीं किया। जिस समय कोरोना बढ़ रहा था तब कमलनाथ जी हीरो हीरोइनों के साथ गलबहिये कर रहे थे, जाम से जाम टकराए जा रहे थे इंदौर में। वो इंदौर जो देश का सातवें नंबर का हॉट स्पॉट है, यदि कमलनाथ जी उस समय एक मीटिंग भी ले लेते कोरोना को लेकर तो शायद ये भयावह स्थिति मध्य प्रदेश में नहीं बनती। भारतीय जनता पार्टी की सरकार के पहले मध्य प्रदेश सरकार ने एक किट भी नहीं खरीदा था, congress की सरकार ने एक किट भी नहीं खरीदा, कोई जांच की लैब स्थापित नहीं किया। इनको तो आईफा से मतलब था, कोरोना संकट से मतलब नहीं था। इसलिए कांग्रेसियों को किसी भी विषय पर अब बातचीत करने का अधिकार नहीं बचा।
सपाक्स पार्टियों करनी।